डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है व्यवहारवादी दृष्टिकोण का मूल्यांकन। राजनीति शास्त्र के पिछले ढाई हज़ार वर्षों के इतिहास में किसी एक दृष्टिकोण का इस तरह या इस प्रकार से इतना अचानक प्रभाव उदय नहीं हुआ जितना कि व्यवहारवाद का हुआ। शिकागो विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने एक समूह, वैज्ञानिकों के एक समूह ने व्यवहारवादी विज्ञान शब्दों का उन्नीस सौ उनचास, नाइनटीन फोर्टी नाइन में सर्जन किया और एक दो वर्षों में ही सभी सामाजिक विज्ञान व्यवहारवादी बिल्ले से युक्त हो गए। सभी सामाजिक वैज्ञानिक अपने आप को व्यवहारवादी मानने लगे। राजनीति शास्त्री तो व्यवहारवाद से झूम उठे और एक नए राजनीति शास्त्र का दिवा स्वप्न बन गया। राजनीति शास्त्र के इतिहास में यह अजीब बात तब और भी अजीबोगरीब बन गई कि अचानक आया यह आंदोलन 10-15 वर्षों में ही यानी 1970 तक अपना स्वरूप बदल लिया। व्यवहारवाद के स्थान पर उत्तर व्यवहारवाद आ गया और व्यवहारवाद के प्रवक्ता ही उनके आलोचक बन गए। व्यवहारवाद के आलोचक परंपरावादी राजनीतिक शास्त्री रहे, लेकिन व्यवहारवादी विचारकों ने इसकी कमियाँ सामने आने पर उसकी आलोचना करने से हिचकिचाहट नहीं दिखाई। लियो स्ट्रास, क्रिश्चियन वे और एरिक वोगेलिन ने इनकी अनेक कमियों को स्पष्टता स्वरूप प्रकट किया है, किंतु मेलफोर्ड सिबली ने अपने एक लेख द लिमिटेशंस ऑफ बिहेवियर का कई कमियों के साथ अच्छी तरह उजागर किया है। पॉइंट नंबर एक है, अनुसंधान या अनुसंधान व शोध के लिए विषय का चयन मूल्यों द्वारा ही होता है। मूल्यों को बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। दूसरा पॉइंट है, शोधकर्ता जब किसी विषय पर शोध करता है तो अपने शोध को अपने ही मूल्य से अलग नहीं रख सकता है। तीसरा पॉइंट है, यह सिद्धांत अस्पष्टता से भरा हुआ है। चौथा है, मानव व्यवहार को निश्चित करना बहुत कठिन है। मानव व्यवहार में समय के साथ परिवर्तन होते रहते हैं, जबकि व्यवहारवादी मानव व्यवहार को अपने अध्ययन का केंद्र बिंदु मानते हैं। अगला पॉइंट है, व्यवहारवादी सिद्धांत निर्माण के प्रति कोई विशेष योगदान नहीं दे पाए। व्यवहारवादी दृष्टिकोण का मुख्य उद्देश्य वैज्ञानिक विधियों द्वारा शोध करके नए सिद्धांतों का निर्माण करना है, परंतु इस क्षेत्र में व्यवहारवाद ने कोई विशेष योगदान नहीं दिया। व्यवहारवादी दृष्टिकोण के आधार पर कुछ राजनीतिक तथ्यों संबंधी शोध तो अवश्य हुए, परंतु ऐसे शोध छोटे स्तर पर होने के कारण समूचे विश्व के लिए विश्वसनीय सिद्धांत निश्चित नहीं कर पाए। अगला पॉइंट है, व्यवहारवादी दृष्टिकोण प्रतिक्रियावादी है।
व्यवहारवाद दृष्टिकोण होने के होने के बावजूद भी प्रतिक्रियावादी है और अनुदारवादी दृष्टिकोण है। यह दृष्टिकोण निष्पक्ष तथ्यों के साथ संबंधित है और वर्तमान स्थिति में परिवर्तन करना इसका कोई उद्देश्य नहीं है। इसलिए यह कहा जा सकता है कि यह दृष्टिकोण यथास्थिति बनाने के पक्ष में है, जो सिद्धांत सामाजिक परिवर्तन के लिए वचनबद्ध नहीं है और जिस सिद्धांत ने समाज में हो रहे परिवर्तन के लिए उन उत्तरदायी शक्तियों के प्रति कोई ध्यान नहीं देना है, वह सिद्धांत निश्चित तौर पर प्रतिक्रियावादी सिद्धांत ही हो सकता है। व्यवहारवादी दृष्टिकोण एक विधि के रूप में तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण है, परंतु सामाजिक परिवर्तन के साथ संबंधित न होने के कारण यह दृष्टिकोण प्रतिक्रियावादी स्वरूप का दृष्टिकोण माना जाता है। अगला पॉइंट है, राजनीति शास्त्र के क्षेत्र को संकीर्ण किया। इस दृष्टिकोण ने राजनीति शास्त्र के क्षेत्र को कुछ सीमा तक सीमित कर दिया है। आलोचकों का कहना है कि व्यवहारवादी विचारक राजनीति शास्त्र के केवल उन पक्षों का अध्ययन करना चाहते हैं जिन पदों संबंधी सामग्री का प्रमाणीकरण किया जाता हो या वे निरीक्षण योग्य हैं। इसका अर्थ ये हुआ कि जिन तथ्यों का निरीक्षण नहीं हो सकता वे राजनीति शास्त्र के क्षेत्र में नहीं आते। व्यवहारवादियों के आलोचकों ने यह भी आरोप लगाया है कि उन्होंने राजनीति शास्त्र को अंतरशास्त्रीय अध्ययन का विषय बनाकर उसकी प्रतिष्ठा को कम किया है। Thanks.